नेपाल सूपर लीग एनेसल को पुरसकार रकम अगीलो ससकरण मा भंदा दोबबर ले बढ़े को सा। अगीलो ससकरण मा चैंपेन कारफंडो रेजर्स ले 35 लाक रुपेयां पाया को मा यो ससकरण मा चैंपेन हुने टोरी ले 70 लाक पाउने आउज़क नेपाल स्पोर्स मैनेजमेंट ले जनाया को सा। अगीलो ससकरण मा चैंपेन कारफंडो रेजर्स ले 30 लाक रुपेयां पाया को सा। पाउने उतक्रिस्ट गोलकीपर र इमेर्जिंग प्लेयार ले 1 लाक रुपेयां प्राप्त करनेशन। नेपाल स्पोर्स मैनेजमेंट की अद्धक्सिय आश्रयाता कार की चोधरीले आगामी ससकरण मा पुरसकार रकम अजे बडायर लाई जाने बताया किसिन। नेशल को दोस्रो ससकरण ले नया चैंपियन पाउने पक्का भायकाशा साविक विजेता कारफंडो रेजर्स एलिमिनेटर बार्ट बाहिरीये जंगई नेशल मा यसपटक नया टोली रे उपादी उचालने निस्चित भायको हो। दोस्रो त्रंग साला मा जारी नेशल मा ललितपूर सी टी एपसी विरुद्दा मंगलबार तीन सुने ले पराजित भाय संगे कारफंडो को उपादी यात्रा मा पूर्ण बिराम लागे को हो। यसपटक उपादी दडमा बाकी रहे का तीन टोली मध्य धनगडी संगा मात्र एनेसल को फाइनल खेले को अन्वपस, पहिलो सस्करण मा पनी पहिलो क्वालिफायर जीतेई फाइनल पूगे को धनगडी फाइनल मा पराजित भायको थियो। पोखरा रा ललिफपूर बिचको खेलको न्योणाय पहिलो पटक बिहीबार को जीत हार मा होने छा, एसगी दुवई भेटमा इदुईले अंकबाने का थिये। लिफ चरण को एसपटक रा संद्विजरेकाईस को पहिलो ससकरण मा पनी पोखरा रा ललिफपूर ले गोल्ड रहित बराबरी खेले का थिये।